नमस्ते आनी स्वागत्च सवेला एवियाटेक चैनल मा आजको एस वीडियो मा हमी निपाल मा एर्क्राफ्ट मेंटेनेंस एंजिनियर कसरी बनने विशय मा चर्चा गरने चाहूं आउना होज सुरुगरों एर्क्राफ्ट मेंटेनेंस इंजिनेरिंग भने को क्ये होतां? एर्क्राफ्ट मेंटेनेंस इंजिनेरिंग भने को एर्क्राफ्ट को रेगुलर मेंटेनेंस, डिफेक्ट मेंटेनेंस, एवियोनिक्स, एलेक्ट्रोनिक्स, एलेक्ट्रिकल, इकुप्मेंट, इंस्ट्रॉमेंट को मेंटेनेंस, एर्क्राफ्ट को पार्स मेंटेनेंस देख पार्ट 66 बनिंज एन कार बनिको नेपलीज civil air orderness requirements हूँ यो कोर्स तीन ओटा काटेगोरी में डिबाइट भाय कोशा काटेगोरी A, काटेगोरी B रो काटेगोरी C काटेगोरी A लाई technician, काटेगोरी B लाई engineer रो काटेगोरी C लाई base maintenance engineer बनिंज काटेगोरी A लाईसेंस पाय को technician ले aircraft को scheduled line maintenance रो simple defect अरु rectify गरने authority पाँश रो यो काटेगोरी A भीत रो चारोटा सब काटेगोरी अरुपनी पर्दाशन तीहुन A1, A2, A3 रो A4 A1 ले turbine engine plane cover गर्षा रो A2 ले piston engine air plane cover गर्षा बने A3 ले turbine engine helicopter रो A4 ले piston engine helicopter cover गर्दशा काटेगोरी B लाईसेंस तीन उटा सब काटेगोरी में डिबाइड भाय कोछा तीहुन B1, B2 रो B3 रो B1 पने फेरी चारोटा सब काटेगोरी में डिबाइड भाय कोछा B1.1, B1.2, B1.3 रो B1.4 B1.1 ले turbine engine air plane cover गर्षा बने 1.2 ले piston engine air plane cover गर्षा तीह गरी B1.3 ले turbine engine helicopter cover गर्षा बने B1.4 ले piston engine helicopter cover गर्दशा B1 लाईसेंस पाउने इंजिनेर ले एरकाफ्ट को structure, power plant, mechanical, electrical equipment हरू को maintenance गर्णा पाउदशा बने एरकाफ्ट को avionics system रो एसको simple test हरू बने गर्ने authority पाउदशा तीह गरी B2 लाईसेंस पाउने इंजिनेर ले एरकाफ्ट को avionics, electronic system, mechanical system देखेले एर सबे system हरू को maintenance गर्ने पाउदशा साथ साथ तैह एरकाफ्ट लाई certificate of release to service पाने issue गर्ने authority पाउदशा तीह गरी काटेगोरी B3 को engineer ले non-pressurized airplaneer को maintenance गर्ने authority पाउदशा काटेगोरी C licensed engineer ले aircraft को best maintenance गर्ने रो काटेगोरी A को technician, category B को engineer को supervision गर्ने authority पाउदशा एरक्राफ्ट maintenance engineering को लागी काटेगोरी कसा इडे चूज़ गर्ने तो यदि तपाईलाई technician बन्ने इच्छा बने काटेगोरी A चूज़ गर्दा हुँँछ बने अली advanced task रोल को लागी रो engineering level को लागी काटेगोरी B लिदा best हुँछ यदि काटेगोरी A चूज़ गर्ने भाया बने तपाईले काटेगोरी A ट्रेनिंग को दोरान मा काटेगोरी B को थेओरी मोडल अरुको एक्जाम देना सक्ना हुँछ रो पची experience पुगी सेके पची काटेगोरी B लाइसेंस मा अपग्रेड गर्ना सक्ना हुँछ रो यदि तपाईले काटेगोरी B डाइरेक्ट पढ़नों चाबने तपाईले काटेगोरी A पढ़ी राखनों पर देना एर्रक्राफ्ट मेंट्रनेस इंजिनेरिंग बनना रिक्वार्मेंट हरके के हुँद शुरूमा एज रिक्वार्मेंट हेरों AME कोर्स माँ एंट्रोल हना का लागी तपाईं 18 येर्स होनु पर्दाश रो 18 येर्स मन्दा कम बयपनी ट्रेनिंग लिनाचे मिल्छ तर लाइसेंस अप्लाई गरने बेलामा रिक्वार्ड एज होनु पर्दाश रो एजुकेशनल रिक्वार्मेंट को कुड़ा गर्दा AME कोर्स माँ एंट्री पाऊना तपाई को मिनिममम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 10 प्लस 2 साइन्स पास विद फिजिक्स अन्माथमेटिक्स होनु पर्दाश यदी तपाई संग एरोनोटिक्स, मेकानिकल वा एलेक्ट्रोनिक्स इंजिनियरिंग माँ बैसलर्स दिग्री छा बनी तपाई ले एनकार पर्द 66 को एग्जाम होरे दियेरा एरक्राफ्ट मेंटिनेंच इंजिनियरिंग बनना सक्न होन्च इसे पर्द 66, AME कोर्स को लागी तपाई फरिंग कंच्री मा जाना सक्न होन्च नेपाल मा पनी एगदी ओठा AME कोलेज रिसेंटली उपन भाये कासन इक कलेज हरेले फरिंग इंस्टिूट संगा कोलाबरेट गरेरा नेपाल में पार्ट 66 इंजिनियरिंग कोर्स अबाईलेबल गरे कासन तपाई संगा बजेट कम चाबाने नेपाल में ट्रेनिंग लिदा पनी होन्च तरो एडवांस्ट अथेंटिक कोर्स रो रामर एक्सपेरेंस को लागी फरिंग कांच्री मा ट्रेनिंग लिएको एकदमे बेस्ट होन्च ट्रेनिंग डूरेशन को कुड़ा गर्दा एरक्राफ्ट मेंटरेंस इंजिनियरिंग को काटिगोरी अनुसार ट्रेनिंग पिरेट फराग होन्च काटिगोरी एक कम्रीट गरना लाई अल्मोस्ट 2.5 यूर्स लाग सा बने काटिगोरी ब को लागी तिस्ताई 3-4 यूर्स लाग दसु यू ट्रेनिंग पिरेट मा तपाईले ठीओरी रो प्रेक्टिकल दुबे संसंगें पाउन होनेच लाइसेंस पाउन का लागी लाइव एरक्राफ्ट मा प्रेक्टिकल एक्स्पिरिंस मेंटरी वायकोले ट्रेनिंग इंस्टिटूट ले EASA Part 147 Approved Training Organization रो EASA Part 145 Approved Maintenance Organization मा तपाईलाई लाइव एरक्राफ्ट को मेंटरेनिंस ओपोचनिटी दिन्छन रो नेपाल को केस्ट मा यो एनकार Part 147 Approved Training Organization रो एनकार Part 145 Approved Maintenance Organization मा लाइव एरक्राफ्ट मेंटरेनिंस को एक्सपिरेंस लेनु परदाश एरक्राफ्ट मेंटरेनिंस इंजिनरिंग लाइशन्स एरक्राफ्ट को टाइप अन्सार पनी दिने गरींछ जुनलाई टाइप रेटिंग बनीछ यदि तपाई एरबस A320 मा टाइप रेटेड हुना चान नो अन्छा बने तपाई ले ट्रेनिंग पिरेड मा A320 को टाइप रेटिंग ट्रेनिंग पनी गर्नु पर्दाश जुन भने को A320 काई Life Practical Experience लेनु पर्दाश रपची एरलाई गर्दाश तपाई A320 बहे काई एरलाई गर्दाश यो टाइप रेटिंग ट्रेनिंग चाई कुने-कुने इंस्टिट्यूत ले आपनो कोर्स में इंक्लूट गरएका हुंचार मने इंक्लूट नगरेको खण्डामा तपाईले आपने खर्चमा पने गरन परने हुंच A.M.E. कोर्स कसर अपलाई गरने तो अधि तपाय नेपाल में AME कोर्स गर्न चाहानु होंच भने या भःको कलेज मा गईर डिरेक्ट एडमिसन लिना सक्नु होंच एवियो ट्रेस नेपाल रो नर्थनलाइट एकाडेमी ओफ एवियेशन एन टेक्नलोजी वनने कलेज ओर मा गईर बुजे र इन्रोल होना सक्नु होंच परिंग कंच्री मा अपलाई गर्ने हो बने तपायले या काट्मडुमा भःका कंसल्टेंशी मा गईर रेक्वार डोकुमेंट भुजायर विशाय अपलाई गर्ना सक्नु होंच ट्रेनिंग कोस्ट को कुराय गर्दा एरक्राफ्ट मेंट्रेनेंस इंजिनेरिंग कोर्स अरू इंजिनेरिंग कोर्स बन्दा अली मांगो ने रहांच नेपाल मा ट्रेनिंग लिदा कोस्ट तेई पंदर लाक देखी माथी पर्ना जानच बने फोरिंग इंस्टेट्यूट मां 30 लाग बंदा माथी पर्दाश रयोपनी कैटेगोरी अनसार फरक परश कैटेगोरी बी कैटेगोरी ए बंदा अली मांगो श बिदेश मां ट्रेनिंग लिदा विशाचाज, अकॉमोडेशन, प्रैक्टिकल एक्स्पिरेंच चाज अली मांगो पर्ना जान्च एर्रक्राफ्ट मेंटरेन्स एंजिनियरिंग को इसकुप नेपाल मां कोश्ट शाथ एदि मात्र नवायर, नेपाल को प्रैबेट एर्रलाइन्स अरूले एर्रक्राफ्ट अरू थपने क्रम जारीश रो नवा एर्रलाइन्स अरूपनी बविश्यमा आउनेशन तसकारण एंजिनियरिंग को इसकुप नेपाल मां रामरी बन्न परदाशा किना वन्यों एकदमें इंपोर्टेंट जाब हूँ सालरी को कुरा गर्दा एर्रक्राफ्ट मेंटरेन्स एंजिनियरिंग को सालरी नेपाल मां फ्रेशर कैंडिडेट लाई पचास जार पर मंथ पाट स्टार्ट हूँच रो एक्सपरेन्स बरदे जाधा सालरी इंक्रीज हूँच योपनी एर्रलाइन्स अनुसार फरक परदश एर्रकाफ्ट मेंटरेन्स एंजिनियरिंग को बैकेंसी कसरी पबलिस हूँच यदि तपाईगो रिकार्मेंट पुक छा भाने नोटिस हेरे रा अप्लाइगरना सक्ना हूँच एमे वेकेंसी को लागे यो एवट एग्जाम्पल हैना सक्ना हूँच यो वेकेंसी अनौन्समेंट मा परवु हेलिकाप्टर प्राइबे लिमितेद ले दुई जाना एर्काफ्ट मेंटरेनेंस इंजिनियर मागे को छा रो रिकार्मेंट हरुचाई एर्काफ्ट मेंटरेनेंस लाइशेंस होल्डर रो रोबिंचन आर 66 रो एर्बोस H125 हेलिकाप्टर मा टाइप रेटेट लाइशेंस होल्डर भायको उनुपर्दाश यदि तपाईले फोरिंग इंस्टिट्यूट मा ट्रेनिंग लिनुब भायको छाबने तपाईले इंटरनेशनल एर्लेंस मा पनी EME को लागी अपलाई गरना सक्ना होन्ज लाइसेंस्ट एर्काफ्ट मेंटरेनेंस इंजिनियरिंग बनने प्रक्यारु इने होन तपाई हरको केई जिग्यासा क्वेश्चिन्स हरूच हाबने तलक कमेंट बक्स मा लेकी दिनुब ला वीडियो अन्ते समन हेरी दिनुब भायको मा देरे देरे दने बाच्च रहस्ते एविशन रिलेटेड वीडियो जोरी हेर नाग लागी हमरोज चनल लाई सब्सक्राइब गरे दिनुब ला जय नेपाल